परिचाए इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे आनुवन्शिक तत्व के रूप में DNA की खोज को समझना पॉली नुकलियोटाइट, श्रिंखला, DNA तथा RNA की सनजना को समझना केंद्रिय सिध्धान्त यानी सेंट्रल डॉग्मा की पहचान करना केंद्रक में DNA की पैकेजिन को समझना ग्रिफफीत के रुपांतरन सिध्धान्त को समझना हर्षे एवं चेस के प्रयोग को समझना और DNA तथा RNA के बीच अंतरों को पहचानना DNA की आनुवंशिक तत्व के रूप में पहचान सन 1870 में फेडरिक मिशर ने केंद्रक में DNA की एक अमलिये पदार्थ के रूप में पहचान की तथा इसे केंद्रकिन यानी न्यूकलिन का नाम दिया मौरिस विलकिन्स एवं रोसौन लिंड फ्रेंक्लिन ने एक्सरे द्वारा DNA की क्रिसलोग ग्रैफिक छवी प्रस्तुत की एरवेन चारगाफ ने बताया कि दुई रज्जुक DNA में एडिनीन वा थाइमीन तथा गौनिन वा साइटोसिन के बीच अनुपात इस्थेरवा एक के बराबर होता है इन तरकों का उप्योग कर सन 1953 में जेम्स वाट्सन और फ्रांसिक क्रीक ने DNA की दुई कॉंडलिस सनचना निर्धारित की पॉली पेप्टाइड श्रेंखला नैट्रोजनी चार नैट्रोजनस चार के दू प्रकार होते हैं एक प्यूरीन, एडिनीन तथा गौनिन दो पिरिमीडीन, आरेने में साइटोसीन तथा यूरसिल या DNA में थाइमीन पॉली पेप्टाइड श्रेंखला एक पॉली पेप्टाइड श्रेंखला में राइबोज शर्करा के एक मुक्त सिरे पर फॉस्फेट मुईटी होता है इसे पॉली नुकलोटाइड श्रेंखला का पांच डैश सिरा कहते हैं राइबोज शर्करा के दूसरे स्वातंतर सिरे पर हाइड्रॉक्सील सम्मूम होता है इसे पॉली निकलोटाइड श्रंकला का तीन डैश सिरा कहते हैं DNA की सनजना DNA दो निकलोटाइड श्रंकलाओं का बना होता है जिसका अधार शरकरा फॉस्वेट का बना होता है दो बहुलक प्रती समाना अंतर चलते हैं एक बहुलक की धुरुफता पांच डैश से तीन डैश होती है जब कि दूसरे बहुलक की दुरुफता तीन डेश से पांच डेश होती है दोनों बहुलकों में पूरा काधार युगमन होता है जहां क्षारक, युगम, हाइटूचन बंधों से बंधे होते हैं दोनों श्रिंखलाएं दक्ष्रन वर्ती ढंग से राइट हैंड़ेट फैशन कुंडलीत होती है एक कुंडली में प्रतेक 0.34 नैनो मीटर के बाद शारक युगम होते हैं और प्रतेक 3.4 नैनो मीटर के बाद कुंडली खूम जाती है प्रतेक खुमाओं में लगभग 10 शारक युगम होते हैं दोई कुंडली में एक शारक युगम दूसरे शारक युगम पर इस्थित होता है मूल सिध्धांथ Central टोगमा मूल सिध्धांथ का अर्थ निम्नलिकिट ढंग से अनुवन्शिक संकेत का प्रवा है DNA, RNA, प्रोटीन और इस सिध्धांथ का प्रतिपादन फ्रांसिस क्रीक ने किया प्राक केंद्रकों यानि प्रोकार योट में DNA कुंडली संवेश्टन एक प्रारूपीस दंधारी कुश्का में DNA दूई कुंडली की लंबाई 2.2 मीटर होती है एक छोटे से केंद्रक में इसका समावेश कैसे होता है एक प्राक केंद्रकी कोश्का में DNA प्राक केंद्रकों में DNA विशाल पाशों में संगठित होता है जिसे प्रोटीनों में सिध्ध केंद्र काब यानि नुकलोईट थामे रहते हैं ससीमे केंद्रकों यानि युकॉरियोर्ट्स में DNA कुंडली का समवेश्टन ससीमे केंद्रकी में हिस्टोन्स संगठित होते हैं जिससे आठ हिस्टोन अड़ों की एक इकाई का निर्माण होता है जिससे हिस्टोन अश्टक कहते हैं DNA डणात्म ग्रूप से आवेश्टित अच्टक से लिप्टा होता है जिससे केंद्री काब यानी नुक्लियोजोम का निर्माण होता है। आवर्ती केंदरी काप, नुकलियोजोम, केंदरक में धागय नुमा सनचनाओं का निर्माण करते हैं, जिन्हें एक के बाद एक मिलते हैं, उसे क्रोमेटिन कहते हैं. इलेक्ट्रोन सूक्ष्मिदर्शी में केंदरी काब, नुक्लियो योजोम, धागे पर मन के जैसे दिखाई देते हैं क्रोमेटिन सम्वेश्टित होता है जिससे क्रोमेटिन तंतूं का निर्माण होता है मध्यावस्था में क्रोमेटिन तंतू संघनित होते हैं जससे गुण सूत्रों का निर्माण होता है इस संघनन के लिए हिस्टोन मुक्त गुण सूत्रिये प्रोटीनों की आविशक्ता होती है ग्रीफित का रुपांतरण सिध्धान्त DNA की आनुवन्शिक फुमिका की खोज 1928 में फ्रेटरिक ग्रीफित के शोद से आरंब होई फ्रेटरिक ग्रीफित ने स्ट्रेप्टोकूकस नियूमोनियाई के दो प्रभेदों रोगजनक और गैर रोगजनक पर कारे किया ग्रीफित ने जब रोगजनक ऐस प्रभेद के उश्मा से मृत अफशेशों को घैर रोगजनक आर प्रभेद की जीवित कोशिकाओं से मिलाया तो देखा कि इन में से कुछ कोशिकाएं रोगजनक हो गएं ग्रीफित ने इस चमतकार को रुपांतरण का नाम दिया कॉलिन मेकलियोईट वा मेकलीन मेकाटी ने ग्रीफित के रुपांतरण सिध्धांत के जैवरासाइनिक सरूप निर्धारन पर शोत किया नीचे दिये शोत के अनुसार आप देख सकते हैं कि DNA अनुवनशिक पदार्थ है हर्षे चेस प्रयोग सन 1952 में अल्फरेड हर्षे और मार्था चेस ने अपने प्रयोगों से सिध्ध किया कि DNA टी दो नामक जिवानुँ भूजी फाज का अनुवनशिक दत्व है उन्होंने कुछ विशाणू रेडियोधर्मी फास्फोरस रेडियोधर्मी DNA उत्पादक से युक्त एक साधन पर और कुछ अन्ने रेडियोधर्मी गंधक यानी रेडियोधर्मी प्रोटीन उत्पादक युक्त साधन परोगाए रेडियो धर्मी विभोजियों को एकोलाई जीवानूं से चिपक जाने दिया गया पाया गया की रेडियो धर्मी डीने से युक्त विशानूं से संक्रमित जीवानूं रेडियो धर्मी थे जबकि रेडियो धर्मी प्रोटीन से संक्रमित विशाणूं में DNA नहीं था इससे स्परस्ट होता है कि विशाणूं से जिवाणूं का प्रेशित तत्व DNA था आनुवन्शिक तत्व के गुण एक आनुवन्शिक रूप में कार्य करने है तू एक अणू का निम्निलगित मानकों को पूरा करना आवशक है। उसे प्रतिक्रिती बनानी चाहिए। उसे रासायनिक और सनचनात्मक स्तर पर इस्थिर होना चाहिए। उसमें उत्परिवर्दन की संभावना होनी चाहिए। उसमें स्वायम को मेंटलिये लक्षणों के रूप में प्रकट करने की ख्रमता होनी चाहिए। RNA RNA पहला अनुवशिक पदार था। जिवन की आविशक प्रक्रियाओं एवं प्रोटीन संचलेशन तंद्र का विकास RNA से हुआ। RNA अनुवशिक तत्व के साथ साथ एक उत्प्रेरक के रूप में कारे कर सकता है। एक उत्प्रेरक के रूप में RNA प्रतिक्रियाशील और अस्थाई था। इस तरह RNA के रासाइनिक रूपांत्रन से एक इस्थाई अनुवशिक तत्व के रूप में DNA का विकास हुआ। कौन सा अनुवन्शिक तत्व बहतर है? RNA या DNA? RNA और DNA के कुछ लक्षन हैं. इस तरह RNA अनुवन्शिक संदेश के संचरण के लिए बहतर है. किन्तु अपिक्षक्रित अधिक इस्थिर होने के कारण DNA अनुवन्शिक संदेश के भंडारन हे तू बहतर है. क्या आप जानते हैं, पूर्वन निर्मेत DNA, DNA बहुलक तथा चारों डियोक्सी नुकलियोटाइडों की थोड़ी सी मात्रा से DNA का संशिलेशन किया जा सकता है। इससे DNA बहुलक के शुद्धी करण के साथ साथ जैविक रूप से सक्रिये DNA उत्पादन में सहयता मिलती है। सारांश आए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संशेप में दोहराएं। DNA अनुवन्शिक संदेश का संग रहे करता है। RNA अधिकांश्ता अनुवन्शिक संदेश के अंतरण और अभिव्यक्ती में सहयता करता है। DNA रासाइनी केवं सनचनात्मक रूप से अधिक स्थिर होने के कारण एक बेहतर अनुवन्शिक तत्व है। DNA दो पॉली पेप्टाइड श्रंखलाओं से बना होता है। DNA कुंडली के एक शारक युग्म आपस में हाइडोजन बंध द्वारा जुड़े होते हैं। DNA कुंडली में पूरा का आधार युग्मन होता है। फ्रेडरिक ग्रीफित ने प्रयोगों के आधार पर रूपांतरण सिध्धांत का हल निकाला।